आज हम curve pinch brush देखने वाले हैं। इससे पहले हमने कर्व के दो ब्रश अपलोड किए हुए हैं लास्ट के सेशन में। आपको देखना है, डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा या फिर आई बटन से आप क्लिक करके उसका लिंक ले सकते हैं। आज हम curve pinch brush को यूज़ करेंगे और देखेंगे कि आ, किस टाइप की modelling या किस टाइप की स्कल्पटिंग में वो हमारी हेल्प कर सकता है। तो हम सबसे पहले ये ब्रश का साइज़ जो है काफ़ी बड़ा आ रहा है, तो यहाँ से हम चलते हैं, लेट्स इसका साइज़ हम छोटा करते हैं। नाउ यहाँ पर आप देखो कि सिमेट्री ऑन है, ये दो पॉइंटेड आ रहे हैं यहाँ पर। तो अगर हम यहाँ पर कुछ चलाते हैं तो दोनों साइड में चलेगा। आप ये देख रहे हो ब्रश, यहाँ पर आपको क्लिक करना है और आपको कीबोर्ड से सी बटन को प्रेस कर देना है। तो सी से जितने भी ब्रश होंगे सी नाम के वो आ जाएंगे। हमें यहाँ पर कर्व के कैटेगरी में चलना है। Curve bridge, curve lathe and curve multi tube, ये तीन ब्रश हमने लास्ट के सेशन में यूज़ किया हुआ है, इनके थ्रू modelling करी हुई है। आज हम curve pinch brush को देखेंगे। इसको क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे ये आपका लोड हो चुका है। यहाँ पर अभी कुछ काम करना है, तो देखो यहाँ पर इसकी सिमेट्री ऑन है, दोनों साइड में ये पॉइंट बन के आ रहे हैं। अगर हम कुछ बनाएंगे और तो ये दोनों साइड में बन रहा है। हमें क्या करना है, यहाँ से ट्रांसफॉर्म में जाना है एंड सिमेट्री, एक्टिव सिमेट्री को ऑफ कर देना है, ताकि हम कोई भी अगर कर्व बना रहे हैं, जनरेट कर रहे हैं तो वो आ, सिंगल बने, डबल ना बने, मिरर कॉपी ना हो उसकी। तो देखो यहाँ पर हमने curve pinch brush ले लिया है। नाम से ही पता चल रहा है आपको कि यहाँ पर कर्व बनने वाला है। तो कर्व के थ्रू क्या जनरेट होगा, पिंच। पिंच का मतलब होता है कोई आ, कोई स्पेस या कोई एरिया जिसको हम अंदर की तरफ पुश कर रहे हैं या बाहर की तरफ पुल कर रहे हैं। तो पिंच बेसिकली में आ, अंदर पुल करना होता है। तो इससे बेसिकली हम कट मारते हैं किसी चीज़ में, अगर कट मारना है तो लेट्स चला चल के दिखाते हैं। यहाँ पर आप कर्व को किसी भी फ्री हैंड आप डिज़ाइन कर सकते हो किसी भी कर्व को। जब ये कर्व आपका डिज़ाइन हो गया है तो आपको सिंपली इसके ऊपर आना है कर्व के और यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे आप देखोगे आपके जो शेप है, आपका जो मॉडल है, वहाँ पर पिंच इफेक्ट आ गया है। देखिए यहाँ पर एक पिंच इफेक्ट आ गया है। ये देखिए इस तरह से पिंच हम लगाते हैं। आप इसका रिवर्स भी कर सकते हैं अगर आपको लगता है कि रिवर्स करना है। अगर आपको रिवर्स चलाना है, जो यहाँ पर इसकी मेस अंदर की तरफ प्रेस हो गई थी, हम चाहते हैं कि उसको बाहर की तरफ प्रेस करना है, तो आप अपने कीबोर्ड के आल्ट बटन को प्रेस करके रखिए और उसके बाद इसके ऊपर कर्व के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो आप देखिए यहीं पर जो मेस अंदर की तरफ जा रही थी वो अभी बाहर की तरफ आ रही है। क्लिक किया, शिफ्ट बटन प्रेस किया और थोड़ा सा बाहर की तरफ शेप लाएंगे। जैसे छोड़ेंगे आप देखोगे हमारा आ, ये चारों तरफ राउंड सर्कल का शेप जो है वो कवर हो चुका है। अभी इस केस में अगर आप क्लिक कर देते हो तो देखिए आपका कितना अच्छा डिज़ाइन बन के आ रहा है यहाँ पर, ये सिंपली। तो हमें क्या करना है, ये देखिए बहुत ही प्यारा आप ऐसा कर सकते हो, ब्रश का साइज़ अगर आपने बड़ा कर दिया है और उसके बाद से इसके ऊपर क्लिक करते हो तो जो भी ब्रश का साइज़ होगा उसके अकॉर्डिंग ये शेप को चेंज कर देगा। ये अंदर को इसने पिंच कर दिया है, दबा दिया है। यहाँ पर जाते हैं ट्रांसफॉर्म में और सिमेट्री को ऑन करते हैं, पर वाई सिमेट्री चाहिए, एक्स नहीं चाहिए और रेडियल चाहिए। रेडियल में हमने आठ कर दिया है। अब देखिए होगा क्या, जब हम यहाँ पर आएंगे तो आठ स्ट्रोक हमें मिल जाएंगे। हम क्लिक करेंगे यहाँ से और नीचे की तरफ ऐसा बनाते हुए आएंगे कर्व। देखो कर्व अभी इसने बनाया नहीं है, फिर से देखते हैं ये, और नीचे की तरफ बनाते हुए आएंगे। इसने आठ कर्व बनाए होंगे। क्लिक करोगे तो आठ साइड में ये ऐसा कट करेगा। ब्रश का साइज़ थोड़ा सा बड़ा करके अगर हम फिर से क्लिक करते हैं इसके ऊपर तो देखिए कुछ इस टाइप से शेप बना रहा है ये। ये हमें कट करने के भी काम आता है। हमारे मॉडल के ऊपर अगर कट लगाना है छोटा सा तो वहाँ पर भी हम पिंच ब्रश को यूज़ कर लेते हैं। देखिए ये हमारे पास में एक मॉडल है। कंट्रोल डी से इसकी डिवीज़न थोड़ी सी हम बढ़ा लेते हैं ताकि जो पिंच ब्रश है थोड़ा सा अच्छा सा काम करे। मॉडल के ऊपर अगर कट दिखाना है तो आप इसका यूज़ कर सकते हो। यहाँ सिमेट्री चल रही है तो हम एक्स बटन को प्रेस कर लेंगे ताकि सिमेट्री हमारी ऑफ हो जाए। हम चाहते हैं इसके यहाँ पर गाल में एक छोटा सा कट बना दें, तो हमने क्या किया, यहाँ पर पिंच ब्रश हमारा एक्टिवेट है और यहाँ पर हमें जैसा भी कट लगाना है उस तरह से हम यहाँ पर ऐसा चला देंगे। आई थिंक कि इस तरह से अगर चलाना, अगर आपको चेंज करना है तो आप ऐसा चेंज कर सकते हैं अभी भी एनी टाइम। ये देखिए ये कर्व को हम जैसा डिज़ाइन दे रहे हैं, ये स्टार्ट पॉइंट हमने ले लिया एंड ये एंड पॉइंट ले लिया। अगर आप इस तरह से काम कराना चाहते हो, बीच में अगर आपको काम कराना है तो आप बीच में कर्व को सिलेक्ट करके ऐसा कर सकते हैं। तो देखिए ये कट बन रहा है प्यारा सा। आपको अगर ऐसा नहीं दिखाना है आप थोड़ा सा यहाँ पर चले जाएंगे, ये तो स्टार्ट और एंड पॉइंट के थ्रू भी कर, कर सकते हैं। लेकिन आपको लगता है ये पूरा कट थोड़ा सा मूव होना चाहिए अपनी जगह से, तो आप स्ट्रोक के अंदर जाएंगे, यहाँ पर कर्व आ रहा है, इसको ऑन कर लेंगे। यहाँ पर एक ऑप्शन आपको मिलेगा बेंड का, इसको ऑफ कर देंगे। इसको ऑफ करने के बाद में क्या करेंगे कि जब भी आप इस कर्व के ऊपर क्लिक करेंगे तो पूरा कर्व आपका मूव होगा। ये देखिए एज इट इज़ पूरा कर्व मूव हो रहा है। तो आप कैसा भी करा सकते हैं यहाँ पर। तो अगर आपको पूरा मूव कराना है आप पूरा मूव करा सकते हैं, या फिर आपको लगता है केवल सिंपल कर्व को ही मूव कराना है, देखिए कर्व हमारा मूव हो रहा है, राइट। ये तो हम चलते हैं यहाँ से वापस से आ, इसको ऑन कर लेते हैं। आप ये इलास्टिक ऑन कर सकते हैं ताकि कर्व थोड़ा सा और, ये देखिए थोड़ा सा इसमें शेप में काफ़ी ज़्यादा वेरिएशन आ रहा है। ये ये देखिए खिंच रहा है, है ना, कहीं तक भी लेके जा सकते हैं। ये देखिए ये ये इलास्टिसिटी अगर ऑन कर लिया है तो ये देखिए क्लिक कर लो कुछ इस टाइप से। अब ये अगर कट बन गया है, थोड़ा सा और डीप कट अगर बनाना है हमको तो यू प्रेस करके इसकी इंटेंसिटी बढ़ा सकते हैं। आप यहाँ से भी बढ़ा सकते हैं। ब्रश का साइज़ थोड़ा सा और बड़ा कर सकते हैं ताकि जो कट लगे थोड़ा सा चौड़ा हो। देखिए काफ़ी चौड़ा कट लगा हुआ है, पर बहुत ज़्यादा चौड़ा हो रहा है, थोड़ा सा कम करेंगे और फिर तो ये कट लग गया। अब हम शिफ्ट डी प्रेस कर देंगे ताकि वो जो कर्व था वो गायब हो जाए। देखिए कितना डेप्थ में इसके बॉडी के ऊपर कट कट लगा है। अब हमें मर्ज भी तो करना होगा, जब ये कट लगा है तो मर्ज भी करना होता है। तो हम शिफ्ट बटन प्रेस करके यहाँ पर जो कॉर्नर है इनको मर्ज कर लेंगे ताकि आ, लगे कि ये कट हमारे स्किन में मर्ज हो चुका है। हल्का हल्का सा साइड साइड में हम ब्रश चला देंगे, स्मूथ ब्रश, ताकि ऐसा ना लगे वो सडनली कट स्टार्ट हुआ है, थोड़ा सा ऑड सा हो जाएगा ना। अब आप देख सकते हो इसी कट को, तो थोड़ा सा रियलिस्टिक लुक में आ रहा है। ठीक है, आ, हम इसके अगर आईब्रो के ऊपर एक कट लगाना चाहते हैं सेम तरीके से तो फिर फिर से चलते हैं, ब्रश का साइज़ हम थोड़ा सा छोटा करते हैं। यहाँ पर कुछ इस टाइप से जैसा भी डिज़ाइन आप बना सकते हो, ये ये कट हमें लगाना है, राइट। उसके बाद हम इस पर क्लिक कर देंगे तो देखो ऐसा कट लग गया। उसके बाद में हम शिफ्ट डी या कंट्रोल डी प्रेस कर लेंगे, सॉरी कंट्रोल डी, तो ये कट देखिए लगा तो दिया है हमने, पर ये यहाँ से थोड़ा सा ऑड लग रहा है। तो कुछ नहीं, हमें शिफ्ट बटन शिफ्ट प्रेस करके यहाँ पे हल्का हल्का सा स्मूथ कर देंगे ये लास्ट और एंड में, ताकि ये मर्ज हो जाए, लगे कि कट आपका यहीं से स्टार्ट सडनली नहीं हो रहा है, आ, थोड़ा सा टाइम ले रहा है, ये थोड़ा सा रियलिस्टिक लुक में आ जाता है। तो अगर आपको अपने बॉडी में या किसी भी पार्ट के ऊपर ऐसा कट लगाना है तो आप इसका यूज़ कर सकते हो <clears throat> curve pinch brush का। तो आपने देखा इसको हम सिमेट्री के साथ कैसे यूज़ करते हैं और शिफ्ट के साथ कैसे यूज़ करते हैं, कट जैसे लगा दिया, और यहाँ कर्व की प्रॉपर्टी के साथ में कैसे काम करते हैं, इसको बेंड कब हटाना है, इलास्टिक कब यूज़ करना है, राइट। तो इस तरह से आप अपने मॉडल को थोड़ा सा और रियलिस्टिक लुक दे सकते हैं। नेक्स्ट सीरीज़ में हम अभी कर्व के और भी ब्रश को कवर करने वाले हैं और उसके बाद में हम आगे बढ़ने वाले हैं। आ, आपको किसी टॉपिक पर अगर आपको आ, वीडियो बनवाना है तो आ, आप कमेंट कर सकते हैं। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, काफ़ी मेहनत लगती है वीडियो को बनाने में, और फ्री में अगर आप लोग को सीखने को मिल रहा है, आपको लगता है कुछ और लोगों को भी सीखना चाहिए, तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.